वेल्कम बेक टो चले एवरीवन तो मेरा नाम अने खिल और आप देखरेड ट्रावल एक्सपो एंजी तो आज की डेट है 17 डिसेम्बर 2020 दे थर्स्डे अधर ऐसी है कि बहुत दिन हो गए मैं आने आपसे बात ही नहीं की और गया भी नहीं था मैं किदर विकास अफ दिस पें सोचा की चलो हो किदर तो हो के आता है तो है दोस्तों के साथ मैं जा रहा हूँ एंड शॉट स्पीन और लाइक शॉट राइट रहेगी किदर तो जाएंगे अच्छे से प्लेस देखके हम उदर रुकेंगे थोड़ा ताइम स्पैंड गरेंगे और मस्ती मजा करेंगे और से रिटन आएंगे अभी टाइम हो रहा है शाम के चार आप गैस कर सकते हैं यह प्लेस एक बार मैं इदर रेनी सिजन में आया था पर अभी कुछ इतना पानी हो अगरा कुछ नहीं है फ्रेंट्स ब्रुशाब विनायक एंड यह हमारा मया दोस्तों इस दे ब्यूटी ओफ नेचर आएंड वी मस्त रिस्पेक्ट आ नेचर यह जैसे कि आप देख सकते हैं इदर बहुत तरीके के प्लांट्स मैडिसिनल प्लांट्स कुछ फॉरेस्ट जो है हमारे वैसे प्लांट्स वगरा कुछ है इदर तो तो लेक्सी अभी इदर थोड़ा टाम स्पेंड गर दे है बहुत मजा रहे है बहुत मजा रहे है बहुत है मतलब बहुत है तो अब हम राइडिंग जेकेट तो नहीं है तो अब ही प्लैन करेंगे हम राइडिंग जॉट कई लेने का एक्सेशरी वगरा बिकॉस सेफ्टी फॉस्ट है कभी भी हम राइडिंग करते हैं हलमेट जरूर पे निये बिकॉस मैं किधर भी घाता हू हमेशा मेरे साथ रहता और खुद के भी पहरों के आना बड़ेगा विकॉज आप हेलमेट नहीं दालोगे तो सब कुछ जान है तो जान अब हे हमारे हम एक्चुली इधर से नीचे जाएंगे इस ब्रीट से नीचे जाएंगे एक्चुली ये बारिश के मौसम में बहुत ही इधर से पानी जाता है तो इधर आने को नहीं मिलता है पर हम लखी है कि अभी खुड़ा बारिश कम है ये वाला पेड़ बहुत ही बड़ा है और ऐसे हम नहीं ला सकते इसको अंदर बात ऐसी है कि प्रकृति जो है हमारी उसका हमारे मुकाबले कोही तूलना नहीं हो सकती वह बहुत पावर्फुल है ये केव जैसा कुछ लग रहा है ये केव नहीं है ये ब्रीश है ये रहा वो पेड़ ये हमारे मित्र तो आज हम आये है कुछ छोटे से राइड करने के लिए एक्सप्लोर करने ये कुछ बहुत ही नहीं जगा है ये जैसे कि मैंने आपको बोलाता है कि पिछले वीडियो में मैंने यही ब्रीश लिया ता पर हमें इदर आने का मौका नहीं मिल रहा था विकाज ये रहिनी सिजन का वक्त था जब मैंने वो वीडियो शुट किया था तो अभी थोड़ा थंडी का मौसम है तो इदर आने के लिए हमें कुछ मिल रहा है unseen place I think hidden place किसी भी यूडियोबर ने आपको इस जगह की जंकरी नहीं दी योगी तो बहुत दिनों बाद जैसे कि मैंने आपको पहले बताया थे बहुत दिनों बाद हम इदर तीनों तीनों अलग-अलग फिल्ड में जा जुके हम एक ने कुछ अलग लिया वह एक में डिफ्रेंट और यह डिफ्रेंट तो बहुत दिनों बाद हमारा get together जैसा हो गया आज के दिन बहुत दिनों बाद एक्जाम्स वगेरा कुछ खतम करके थोड़े हमारे तो चालू हो गया होने वाले है अभी इसका खतम हो गया और इसका वी चालू होने वाला है तो आज बहुत अच्छा मौका मिला हमें इदर आने के लिए एंड मौके का फाइदा उठाना चाहिए मौके पर चौका मारना सिखना है तो चक्का भी मार दो कुछ भी मार दो पर मार दो अच्छा है तो अभी इदर हमने बहुत सारा ताइम स्पेंड गया थोड़े फोटो शूट वगरा के जाके इंस्टाग्रम पर फॉलो कीजिए एंड दूते लाइक कीजिए लाइक कीजिए फॉलो कीजिए हां एंड सब्सक्राइब तो माई यूट्यूब चैनल तो अभी का प्लैन जो है थोड़ा कुछ चाय वगरा कुछ पीने के लिए जाना है अगर हमें कुछ मिलता है तो वरना हम डायरेक्ट घर जाएंगा अभी टाइम हो रहा है 6.35 शाम के 6.35 जो कि हम 4 बज़े घर से निगले थे तो अभी शाम को हम वालपय मार्केट में शेवपुरी खाने के लिए वालपय की स्पेशल शेवपुरी इदर जो है हम इतर खाने के लिए आये है यह रहे वो चैरे जो बनाते हैं वालपय में है यह शॉप एंड एंड हम चार लोग है तो चार शोगर खागे हम अभी निकलेंगे घर जाने के लिए निकली आयर जाने के लिए यह वीडियो जा यह बड़ खागे बॉड खागे के लिए जो एक्शन केमरा है उसे वीडियो शूट किये थे पर वो अभी रिड नहीं हो रहा है तो उसके लिए हम माफी चाहते है तिल देन पीश